Hello friends, welcome to my channel. आइए आज मैं आप लोगों को एक स्पेशल Fish curry बनाकर दिखाऊंगी। ये जो Fish curry है बड़ा इजीली बन जाता है, मसाला भी कोई ख़ास नहीं पड़ता है, बहुत हल्का मसाला पड़ता है, पर बनता है बड़ा शानदार, बड़ा टेस्टी होता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं मेरा special fish curry. Fish curry बनाने के लिए मैंने रूहू मछली का तीन पीस ले लिया। इसको अच्छे से धोकर एक प्लेट में रखकर मैरिनेशन के लिए एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी और थोड़ा सा नींबू का रस ऊपर से छिड़क दी। और अब इसके ऊपर मैं एक चम्मच अरारोट और थोड़ा सा एक चम्मच जैसा अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच लाल मिर्च मैं छिड़क के इसको मैरिनेशन के लिए एक घंटा छोड़ दूँगी। मछली तलने के लिए एक कढ़ाई मैं गैस पर चढ़ाकर ऑन कर दी। फुल फ्लेम में मैं इसे रख के इसके ऊपर तीन चम्मच सरसों का तेल डाल दी। तेल जब एक्सट्रीम गर्म हो गया है उसके बाद मैं धीरे धीरे एक एक करके सभी मछली को डाल दी। मछली एक तरफ से फ्राई हो गया है, अब इसे मैं उलट दे रही हूँ। उलटने के बाद दो मिनट में मेरा मछली फ्राई हो जाएगा। देखिए मेरा मछली फ्राई हो गया है। अब मैं इसे उतार कर रख लूँगी एक प्लेट में। सबसे पहले मैं कच्चा मसाला पीस के रख लूँगी। उसके लिए दो बड़ा टमाटर मैं रख ली हूँ, डेढ़ प्याज मैं डाइस में काट कर रख ली और तीन हरी मिर्च इसमें लगेगा, चार कली मैं लहसुन का ले ली हूँ और एक इंच अदरक का। अब मैं एक फ्राइंग पैन गैस पर चढ़ा के उसमें दो बड़ा चम्मच तेल डालकर गरम कर ली और उसमें एक तेज़पत्ता डालकर सौते कर रही हूँ। फिर एक चम्मच सरसों का डाल दी, आधा चम्मच मेथी, आधा चम्मच जीरा, ये सब डाल के मैं क्रैकल कर रही हूँ। इसी तेल के अंदर मैं दो चुटकी हींग का डालकर भी थोड़ा चटका ले रही हूँ। तेल के अंदर मैं जितना भी मसाला डाली थी वो सब फ्राई हो गया है। अब मैं जितना भी कच्चा मसाला मिक्सी में पीस के रखी थी उसे भी डाल दे रही हूँ। अब अच्छे से मिला के तेल के अंदर फ्राई कर लेना होगा ये सब मसाला। ग्रेवी के अंदर एक चम्मच नमक सही रहेगा, आप अपना स्वाद का अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा।
ग्रेवी जब तक फ्राई हो रहा है तब तक इसको चलाते रहना होगा और गैस को मीडियम फ्लेम में ही रखना सही रहता है। मसाला फ्राई करते करते पाँच मिनट हम लोग का पार हो गया है। अब आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैं लाल मिर्च डाल दी। ऊपर से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल के फिर से इसको चलाते रहना होगा। देखिए, बहुत सा पानी जो था वो सूख के आधा हो गया है और भी इसे सुखाना होगा जब तक ये तेल ना छोड़ दे मसाला। इसके अंदर मैं आधा चम्मच गरम मसाला डाल दी। ये गरम मसाला मेरा बना हुआ है, इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं लिंक दे दूँगी, आपको ज़रूरत होगा तो आप देख लीजिएगा, आप भी घर पर बना के रख लीजिएगा। देखिए मसाला तेल छोड़ दिया है। अब इसके अंदर मैं आधा कप जैसा पानी डालकर थोड़ा सा इसके साथ मिक्स कर लूँगी। फिर एक एक करके सभी मछली का टुकड़ों को मैं इसके अंदर डाल दूँगी। अब थोड़ा सा ग्रेवी में मछली को अच्छे से छोलने के ज़रिए थोड़ा सा लपेट देना है और उसके बाद ढक्कन लगा के चार पाँच मिनट के लिए मछली को अच्छे से पकने के लिए रखना है गैस पर। पाँच मिनट बाद मैं ढक्कन खोल दी और देखी मेरा मछली एकदम सिज गया है, पक गया है और ग्रेवी भी बहुत रिड्यूस होके एकदम सही हो गया है। अब मैं थोड़ा हरा धनिया जो छोटा-छोटा बारीक काट कर रखी थी उसे मछली का ग्रेवी के ऊपर छिड़क दी और इससे मछली का रंग भी खूबसूरत हो गया और टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। अब ये मछली मेरा कंप्लीट हो गया है। इसको गैस बंद करके उतार के प्लेट आउट किया जा सकता है। ये मछली चावल, रोटी, नान, पूरी, पराठा किसी के साथ भी खाया जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, आज मेरा वीडियो यहीं समाप्त कर रही हूँ। उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये मछली का रेसिपी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक दबा दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब बटन भी दबा दीजिएगा प्लीज़, और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी दबाना मत भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय, नमस्कार।